चलो भाई शुरू करते कहानी डिसकस करेंगे पाटनर्शिप और कोशिश करेंगे कि अपन जो टॉपिक पढ़ रहे हैं उसको दो बारा ना पढ़ना पड़े है ना एक बार में कहानी क्लियर हो जाए अपन एसी कोशिश करेंगे तो नोट्स आप साथ में बनाते चलना है ना और जो नहीं बना पाएं वो क्या करना है घर जाके नोट्स बनाना सर पर नोट्स सबको बनाना है थोड़ना नहीं है चीजों को नोट्स सबको बनाना है चीजों को छोड़ना नहीं है कि अले अलड़ी फुल किया हुआ है हम् सब्सक्राइब वह ईतन Sr. एक्षॉल में पार्नरस्पीं दो प्रकार की होती है पहले टाइब की पार्ट्नर्शिप फूगी जिसमें Latinoハムला यह तुनों मेंबर क्या करेंगे यह पैसा लगाएंगे और काम भी करेंगे इह कि पार्ट्नर्सपीं दूसरी होती है कि एक बंदा पैसे लगाता है काम नहीं करता और दूसरा बंदा काम करता है समय देता अपना है तो डिपेंड करता है कि कोन बंदा समय दे रहा है और कोन बंदा केवल पैसे दे रहा है या फिर ऐसा भी होता है कि पैसा भी दिया और समय भी दिया है तो एक होत कब होता क्या है कैसे के-से सवाल आपको देखने को मिलेंगे उनको डिसकस करते हैं sr जब भिन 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 पूंजी अलग-अलग समय के लिए लगाई हो जैसे मनलों दो पाटनर है उन्होंने पहिसा बराबर नहीं लगाया है कि अलगवे कि लिए लगाई हो पैसा 15 रीकर पूंजीया इनका कम जब या दोस्ता कि नीन पैसा क्टे कर दिया बस जब भीच व्यापार में कुछ धन वांपस सुुरू कि आप और आप शोन से लिया उसे होगाग है ऐसा भीलि क्लिएर अफिर बिजनस का उससे जर्वत पड़ी EEवह होगा किलीई १ अपने आप लगा दिए वहां पर मेरेशा फिर जादा लगा तो यह सब टाइब के तो में जोना करना है आप ने आप ने अनुपात वाला टॉपिक अपना पढ़ लिया है हाँ या ना और जिनने नहीं पढ़ा है अब मैं उनको सगेज भी नहीं कर पाऊंगा क्योंकि आलड़ी मैं रोज चिला रहा हूं कि भाई वीडियो डला हुआ यूटूब पर पहले इसको देख ले इसके बिना कहानी अधू हुआ तो तुमता भी है ना आपको समझना पढ़ेगा कि आप लेट हो तो चीजों को खुद पढ़ोगो यहां तक उसके बाद आपको डिसकस करोगे और खुद कहां से पढ़ना है आपको यह नहीं कर रहा हूं कि सैल पढ़ो यूटूब पर वीडियो डला है जो यहां चि हैं और गोर्ट करना सीखा था आप यह जो पाटनर्सिप है इसमें पैसा बटेगा केसे एक चीच तो यहार रिकौर्डिंग चाल रहते ना तो तुम बड़े संथ बैठ भी चलेगा आपने ऊंपस् manos कुक्व रडव बाला माई की उसमें आवाज में आती है चलो अ prevents होता है A और B दो partner है है न चा भई तुम कुछ भी कर लो आवाज नहीं आएगी इसमें चलो मदब चेक करें quality उसकी तो A है और B है मान लो इसने 1,00,00 रुपई लगाए बिजनेस में कितने लाख रुपई लगाए? 1,00,00 है ना तो इसका मतलब कि जो भी profit होगा उसमें से 1 हिस्सा इसको मिलेगा और 2 हिस्से क्योंकि इसका पैसा डबल लगा था तो इसको डबल पैसा profit का मिलना चाहिए इसका पैसा single लगा था तो इसको single मिलना चाहिए मतलब जितना भी हम कमाएंगे उसके कितने हिस्से करेंगे तीन सर तीन हिस्से होंगे तीन में से एक हिस्सा ये ले जाएगा और दो हिस्से ये टोटल तीन हिस्से होंगे यह हमने अनुपाद में सीखा हुआ था ठीक है ऐसे ही ऐसे ही दूसरा टाइप जो आएगा वो क्या आ एक साल तक एक साल तक काम को अकेले ही करता रहा फिर एक साल बात इसको लगा पईसे की जरूष और और है मुझे इस अFlhanky का मैं किuda की एक साल से काम से यहां टो एक लाग रूपए लगाए एक वर्स ओ चुका था एक वर्स के बात समझ में आया कि सर और पैसा बिजनेस में हमें लगाना पढ़ेगा तो इस बंदेने क्या गां एक दूसरे तक business और चला और फैनली कितने साल हो गए ऐद फैना है वारी साल कटने सको अब उनको जो प्रॉर फिट हुआ सपोज मान लेते हैं कि उंहोंने सपोज मान लेते हैं कि उन्होंने चार लाक रुप़े कमाए जटा लाक पूरे बिजनेस में इसको डबल पेसा नहीं मिलना चाहिए, इसको डबल कम मिलता जब सुरू से साथ में होता, तो यहां पर कहानी समाई की भी आ गई है, इस बंदे का एक लाख रुपए लगा था, और कितने साल तक लगा रहा, दो साल तक सर, और इस बंदे का दो लाख रुपए लगा था, पर तो पूंजी मतलब capital होता है यहां पर पूंजी को हम capital बोलते हैं जब ब्याज वाली कुश्चन पढ़ेंगे वहां पर पूंजी को हम मुलधन बोलेंगे principle तो यहां पर जो पूंजी है और जो time है वो दोनों पर करता आपका profit कि भाई कितना पैसा और कितने साल तक तुमने बिज्चेस में लगाया और यहां पर इसकी पूंजी और इसका भी time है कुल मिलाकर हमने देखा कि एक लाक रुपे दो साल तक लगा रहा इसका मतलब यह कितना रेसो है इसका दो एकम दो और इसका दो लाक एक साल इसका भी रेसोय कितना था दो एकम धो मतलब यहां पर जो पैसा कमाएं यहांगा एक रेसो एक में बटेज़ा मतलब बडराबर बटेज़ा यह न एक इसको मिले गहारे फिस्टा उसको बीभी मिलेगा क्योंग्यूंकि इसका दो लाक एकी साल तक चलता रहा अगर यह चाह का रहे गया था रहे भई आप इसको का बिठाएं तुमने तीन लड़की छे लड़कियों ने तीन टेबल रुखाई हुई है सुनो तुम इधेर आजाओ एक लड़क्या दोनों इधार आ जर्याओं तो बेतर रहेगा और तुम तो इस्टव मित्र हो तुम्हें साथ में बेठना चाहिए तू कहां जा रहा भाई तू भी इस्ट मित रहे गया चलो कुछ कहां नहीं समझ में आई finally हम result पर पहुचे है sir finally हम result पर क्या पहुचे है कि जो भी बंदों का profit होगा इसका profit है ना जो भी बंदों का profit होगा वो केसे बटेगा तो जो profit होता है वो केसे मिलता है आपके पेसे के directly proportional होता है है ना जो profit मिलेगा वो आपकी पूंजी के directly proportional होगा आपने ज्यादा पैसा लगाया है तो प्रॉफिट भी ज्यादा मिलेगा आपने पैसा कम लगाया तो प्रॉफिट भी कम मिलेगा और जो पैस टाइम है उसके भी प्रॉफिट क्या होगा प्रपोर्शनल होगा जितने सालों तक पैसा आपका लगा रहेगा उतना पैसा करता है कितना पैसा लगाया और कितने साल तक लगाया कुछ पल्ले पड़ा जो प्रॉफिट डिपेंड करेगा वो कितना पैसा लगाया और कितने साल तक लगाया इसके प्रोडक्ट मतलब गुणा पर डिपेंड करेगा हाँ या ना कुछ पल्ले पड़ा कहानी खतम इसके अल अच्छे तो पक्का पक्का अंसर दे पाएंगे क्या कुश्चन विजीबल सभी को हो रहा है सर कि अभी अगर नहीं हो रहा तो अब होगा अब हुआ कि क्या लिखा है बाबा पढ़ो ज़रा कि अधिश्च कि किसी का अंसर आये तो बताना देखो मैंने कुछ नहीं पढ़ाया केवल अभी मैंने एक नॉलेज दिया आपको कि पार्टनर्सिप क्या होती है अब उस सवाल को पढ़ो मैं यह कहना हूँ आपका भले अंसर ना है पर कहानी समझ में आ जानी चाहिए कि व्यापार कैसे कर र रहा है कि मोहन को कितने पैसे मिले प्रॉफिट का मोहन ने प्रॉफिट का कितना पैसा कमाया यही आपको बताना है हाँ या ना है कि के सर लो भाई देखो तीन लोग थे भाई या राम स्याम और मोहन एक था राम एक था स्याम और एक था मोहन मैंने कहा कि इनको जो भी पैसा कमाया वो कैसे बढ़ता है वो पैसा बढ़ता है इनने कितना पैसा लगाया है और कितने सालों तक लगाया है तो हम पढ़ते हैं इसको राम ने 15,000 रुपे बिजनेस में लगाया हैं और एक धंदा सुरू किया है और एक साल के अंत में कितना कमाया 90,000 अब सोचो धंदा तीनों ने शुरू किया और आखरी तक तीनों रहें तो यह समय का रोल तो अगर आप तीनों का समय एक एक साल लिखो अब पैसे के साव कितना पैसा किसी सबस्क्राइब तो इसको जोपेसा में इसने कितना पिज्स लगाए सर पंदरह हजार लिख दू अरे लिख उसके अनुपात में ही क्या बटएगा मोedं मिला कि कि हमारे पाच जो पैसा में करना है 15 15 32 33 33 बोलो हां या ना तिर्पन हिस्सों में हमें पैसे को बाठना पड़ेगा कितने हिस्सों में क्या मैंने सही जोड़ा है चलो अब चुकी हमारे पास जो प्रॉफिट हो कितने 1000 का है 90 इस नभ्य हजार को कितने हिस्सों में डिवैट करना है तिरपन हिस्सों में उसमें से हमें किसको मोहन को मोहन को कितने देना है 21 से सर तिरपन हजार का जो वेल्यू है सोरी तिरपन रेसों में जो तिरपन है अनुपात में जो टोटल तिरपन है एक्चुल में वो कितना है नभ तिरपन होता तो यह पैसा बढ़ता अगर तिरपन हजार होता तो इसको 15,000 मिलते इसको 17,000 मिलते और इसको 21,000 मिलते अगर तिरपन लाग प्रॉफिट होता तो इसको 15,000 मिलते इसको 17,000 मिलते इसको 21,000 मिलते मुझे एक बात पता चली कि तिरपन जो रेसो में आ रहा है एक् यहां लिखो और जो भी पता करना है उसका गुणा कर लो आपको जो पता करना वो क्या है मोहन की कुलाय कितनी है सर 21 है यह लो में कटिता वह है कर पimate elas No तो यह जो क्यल्कुलेशन करोगे इससे आपका अंसर में लगभग विया 35,000 लगभग आ रहा है कि उसमें क्या सवाल था कॉपी कर लो भाई इसको हाँ तो कहानी समझ में आ गई यहां तक केल्कुलेशन भी फोकस मत करो कॉंसेप्ट समझ में आया यह नहीं आया चालो कॉंसेप्ट अगर समझ आया तो कोई दिक्कत है नहीं हम पढ़ रहे हैं सर साजा साजा मेरे पास जो बुखे 202 पेज नंबर पर है और जो 202 पर है पहला सवाल जो है वह अपना होना था यह ना 15,000, 18,000 और 21,000 था मैंने क्या लिखा है 17,000 बाइड डिफोल्ट एक डेटा की मिस्टेक थी बागी कोई दिक्कत नहीं है अगर आप उस डेटा को सुधार लोगे तो आपका अंसर सहीं आ जाएगा अगर वहां 18 होता तो बोलो यहां अठरा आता और यहां अठरा आता तो यहां कितना आता चाओवन आता ठीक है अब अगर आप चाओवन को डिवाइट करोगे तो 3 से यह साथ बार तीन एकम तीन तीन अठे चोविस अठार पंजे नभे तो यह पांच यह और पांच सता पैंतीस जार आपका अंसर आएगा बोलो हां या ना वो डेटा मिस्टेक था यहां पर अठारा आजार आएगा तो आपका अंसर सहीं आ जाएगा किसे को डाउट चलो नोट आप घर कर सकते हो वीडियो आपके पास रहेगा और मैं पीडियाप भी भेज दूँगा ठीक है आगे समझते हैं आपको केवल क्लास में प्रैक्टिस करना है उसिस करना है कि हम केसे जल्दी से जल्दी आंसर ला सकते हैं हमारी स्पीड कितनी है किल्कुलेशन की वह आपको देखना बताओ क्या अंसर आ रहा है कितना आ रहा है अट्थाइस हजार कोन आ है भाई कि उसको खुलो अंदर लगा हुआ है चाबी ही नहीं देखो कितना अंसर है भाई कि सबका आ गया कि देखो ऐसा तो संबह भी नहीं है अलाकि सवाल कठिन है नहीं पर मुझे उम्मीद है कि तुम में से ऐसे बच्चे भी जिनका सबका अंसर नहीं आया होगा पर हम आदत से लाचार हैं हम नहीं पूछेंगे तीन लोग हैं रिता गीता और रिता गीता सीता पैसा है कितना दस जार बारा हजार और चौदा हजार हजार काट दें तो दस आरे रुक ‑‑ दस पारा और चौदा दो से काटने करी नोग तो पांच चोर साथ मतलब जो भी पैसा कमाया वह बटे अब का ऐसे पर थोड़ा ध्यान दो यह business चला है, दो साल तक. तुम चाहो, तो इसका पैसा भी कितने साल तक लगा रहा? दो साल तक. इसका भी कितने साल तक? पर इसा करने से कोई फाइदा? नहीं है. क्योंकि तीनों ने समय बराबर दिया है जब भी समय बराबर हो तुसको लिखने की जरुवत नहीं है पर समय बराबर नहीं हो तब लिखना पढ़ने पढ़ गया तो अभी जो पैसा बटेगा वो कैसे बटेगा 5-6-7 में मतलब 5 और 6 ग्यारा और 7 18 हिसे करना पड़ेगा तो कुल कितना है सरर रेसो में टोटल जो है वो 18 है हां या ना रेसो में जो total है वो अठारह है पर एक्ष्वल में कितना है 212,000 है रेसो में 80 है उसका value है 12,000 रुपया हां या ना, पता चल गया कि 18ग का वेली viens 32,000 है, तो क्या पता करना है उसका गुणा कर लो, क्या पता करना है सर, सीता माता जो हे उसका कुल प्रॉफिट कितना है, कितना अंसर आया है, कि अच्छा साथ आ रहा है बोलो कितना अंसर आया कि 28,000 मैं तो यही देख रहा हूं कि तुम्हें पढ़ने पढ़ रहा है कि नहीं कि मैं बस लिख दूर तुम मान लोगे पदले 14 बारा 10 जो आपने रेसो निकाला है वो सिंप्लेस फॉर्म वाला जो होता है हमने आनुपात में चिल्ला चिल्ला के बोला हुआ है कि अनुपात किसको बोलते हैं जो सरल रूप में हो तो यह सरल रूप नहीं है यह है तो हमने इस डेटा को अगर किल्कुरेट किया है तो वेली भी 7 को लिखना पड़ेगा नकी 14 को परले पड़ गया भाई चलो बढ़े आगे अगला सवाल यह रहा आपकी स्क्रीन पर तूट पड़ो भाई बताओ किदना अंसर आ रहा है दो वेक्तियों ने तीन वर्स तक साजे का एक धंदा करके 50,000 और 70,000 का लाव प्राप्ति गया उल्टी कहानिया आपर प्रॉफिट कितना मिला यह पता चल गया है तो हमारा जो प्रॉफिट बढ़ता है वो केसे बढ़ता है प्रॉफिट केसे बढ़ता है जितना पैसा उन्होंने लगाया उसके हिसाब से उनको पैसा मिलेगा तो जो रेसो प्रॉफिट का है वही रेसो उनकी पूझी का होगा जो रेसो उन्हें पैसा बाटा है कमाई कुछ इस प्रकार से बाटा है उसी प्रकार से पैसा भी तो लगाया होगा ना आया ना तो यह जो profit है उसका रेसो और जो पैसा लगा उसका रेसो सेम आएगा यदि पहला वेक्ति कितना रिवेश करता है 20,000 सोचो ए है जो पी है इसका profit कितना है सर 50,000 बोलो हाया ना और इसका profit कितना है 7,000 अगर मैं इसको उड़ा दू तो तो रेसो क्या आएगा 5,95 इसको 7,000 इसलिए profit मिला क्योंकि इसने पैसा 6 हिससे लगाया था इसको 50,000, इसलिए profit मिला, क्योंकि इसने हिस्सा कितना लगा था पेसे का, 5 ही लगाया था, इसने 5 हिस्से लगाया था, इसने 6 हिस्से लगाया, फिर उसने कहा है कि पहले वेक्ति ने 20,000 रुपे लगाया थे, सर पहले वेक्ति ने 5 नहीं, 5 की जगा पे कितना है, 20,000 है, सर प मतलब पहले वेक्ति ने 20,000 लगाये थे और दूसरे ने 24,000 लगाये थे इसलिए आपका अंसर क्या आ गया ठीक है यहां तक किसी को डाउट हो तो बोलो भाई क्लियर यहां तक जल्दवाजी में नहीं पड़ते थोड़ा आराम से चीजों को धीरे दे कुस्टन का लेवल बढ़ाएंगे अगर अभी से थोड़ा सा हाइफाई कर दिया तो दिक्कत आएगी हो सकता है कुछ महा अनुभ अब यहां पर आप्सन नहीं है अभी तक तुम्हारे पास कहानी में आप्सन हुआ करते थे अभी आप्सन नहीं है बोलो क्या उत्तर आएगा अक्कडबक्कडबं में वह तुक्का मानने का आप्सन खतम हो गया एक ने लगाए साहाथ हजार एक लेगा नभ्य हजार और एक ने लगाए एक्स रूपए नहीं मालुम किता है यह महने लिए एक व्यापार करते हैं है ना यदि आउधी के अंत में प्रत्ते को 30,000 35,000 और 40,000 रुपे मिलते हैं एक्स का मान बताओ तर जो रेसो प्रॉफिट का होता है वही रेसो उनके पूंजी का होता है जला यहां पूंजी का रेसो देखो 30,000 मतलब कितना तीस पूंजी का रेसो कितना है पूंजी मतलब केपिटल लिख दू जो रेसो केपिटल का होता है वही रेसो किसका होता है प पाननाम 45 और 58 चालिस पाइव एटजाव 40 फाइब नेज़ाव 45 और 56 जा थार्टी जिस रेसों में इन लोगों ने पैसा लगाया था उसी रेसों में इनको पैसा मिलेगा तो इनको जो इन्होंने जिक्षा क्या है यदि आउधी केंत में इन्होंने यह प्रॉफिट कमाया सौ उसने कितना लगाया नब्ब्य हजार सर छे का मतलब क्या है नो का मतलब क्या है तो दुस्ट प्राणियों आठ का मतलब 80,000 होना चाहिए नहीं तो यह आपका आंसर कि कितना हो गया भाई असर होगे 80,000 अर्यार यह यह ऐसा वर्ड यूज़ कर लो तो बुरा तो लगे किसी अब तुम तो मेरे सामने तो नहीं दे पाओगे पर कमेंट वाला मेरे सामने तो इनर आएगा उसके मन में जो आएगा वह बढ़ आएगा इधर देखो हो गया भाई यहां तक किसी को डाउट होता अपन क्लियर करते हैं हाँ बता है अच्छा है एक नंबर चल रहा है सब ठीक चल रहा है सर बढ़िया है कि एना कि बढ़े भाई एक नंबर चल रहा है हमको समझ में आ रहा है पर हम हमारे साइड वाले हीरो जो दूसरी जगा पढ़ रहे होंगे उनको कभी नहीं बताएंगे सर क्योंकि वो भी सीख जाएगा चलो दो वेक्तियों में साजे में एक व्यापार इसका अंसर तुम ही बताओ अगर एक नंबर सब कुछ चल रहा है तो इसका अंसर बताओ सर पता चलेगा कि एक नंबर चल रहा है कि दो नंबर चल रहा है कि एंग इदना आया कि तुक्का मार रहे हो तो दोनों ने दस जार दिया तो तुक्का तो मारा नहीं होगा तो बेक्ति हैं उन्होंने इख व्यापार शुरू किया और दूसरे प Emmanuel सुनाता सर सर जो पैसा बढ़ता है जो प्रॉफिट बढ़ता है और प्रॉफिट अ का और प्रॉफिट पी का जो पैसा बटेगा वो कैसे बटेगा इनने कितना पैसा लगाया और कितने साल तक लगाया इसने भी कितना पैसा लगाया और कितने साल तक लगाया अभी तक मैंने केवल पुंजी की बात की थी या टाइम की की थी अभी यहां पर यह देखना है कि जो भी प्रॉफिट पी लि कितना पैसा लगाया भी मतलब टे म कितना बड़ रहा भड़ा है अब देखो आप हो ज़रा उया कि पहले वेक्तिने कितने साल तक पैसा लगाया तीन साल तक तो यहां बंगे पुन्जी समान है तो पुन्जी सब उड़ा देती है कोई भिक्कत ही नहीं यहाँ पर जो पैसा बटेग हो टाइम के हिसाप से बटेगा तों इसको मिलेंगे तीन हिस्से और इसको मिलेंगे पांच हिस्से अब बोला है उन्हें 16,000 रुपए कमाए उन्हें एक लाग सांट हजार कमाएं कितने कमाएं यहां अगर हम रेसों में देखें तो कितने कमाएं केवल आठ पर आठका मतलब है ऑस रजेंए 1,00, 40 हैना सर, 1,00,000 है तो बोलो किसका पूछा उसने तो 8,00, 20,000 1,00,000 होगी 100,00 1500 मतलब 100,00 एक व्योक में 5,00 विधियों लगा दिया, 1000 लगा दिया है पल्हे पड़ा भाई तो इसका मतलब जी कि दूसरा वेक्ति उसको कितने लाख रुपे मिलेंगे एक लाख मिलेगा उसको प्रॉफिट का अधा पहले को कितना मिलेगा तो बचावा उसका साहट अधाल कमाई में से जो पैसा बचा वो दूसरे का आगे बढ़े सर अगला सवाल यह रहा स्क्रीन पर बताओ जरा कितना अंसर इसका राम रहीम कुछ पढ़ने पढ़ रहा है जर साहब कितना अंसर आया तो बीस हजार चलो कि बोला है राम रहीम ने समान पुंजी लगा अगर पुंजी सेम है ठीक है एक व्यापार शुरू किया अब यार यह कहानी थोड़ी सी उलज गई है आपने इधर अब यूज किया हुआ इधर भी लिख लो यह राम ए रहीम ए और राम भी तुम्हें पढ़ने पड़ा मैंने क्या बोला चलो बढ़िया है यही सोच रहा हूं कि तुम्हां ध्यान है कि ने चलो दोनों ने समान पुंजी लगाई मतलब पुंजी का रोल तो यहां पर है नह है न कितने महिनतक लगी रही 8 मेहिने तक और व्यापार कितने साल का था रिए कि लगे बस इसने पैसा अट मह रहे लगा और इससे मेंने तो इसका हिससे उसका होगा 6 से तो एक को मिलेंगे आठ इसर दुसरे को मिलेंगे मतलब 4 अनुपात 3 बोलो हाई या न तो टोटल कमाई कितनी होगी साथ पर एक्च्वल में टोटल कमाई कितनी हो उनकी 42,000 साथ का मतलब कितना है सर पता चल गया 42,000 है तो क्या पता करना है हमको राम मतलब बोले तो ए ए को कितना लाब होगा 4 तो 24,000 पक्का आंसर आएगा 24,000 आगे बढ़ते हैं सर आंसर होगा सर 24,000 ये लोग अगला सवाल स्क्रीन पर आपके अब यहाँ पर दोनों चीज़ें आईए सर इस सवाल में तुम्हें दोनों चीज़ें देखने को मिलेगी पूंजी भी अलग है और टेम भी अलग अलग है पूंजी भी अलग इस केस में और टाइम भी अलग अलग है तो मैस का अपना एक पोर्षन लगभग एंड हो गया एक पोर्षन जिसमें हमारे लगभग पांच अध्याय चेप्टर हो चुके हैं अनुपाद समानुपाद आयू वाले सवाल ओसत वाले सवाल पाटनर्सिप वाले और एक और एक और क्या था यार मिसरंड बरोबर तो यह पांच अध्याय में कुछ भी नया नहीं है सब एक जैसा है हम अभी जो पढ़ रहे हैं इसका मतलब हम अनुपाद की प्रेक्टिस कर रहे देखा जाए तो अनुपाद चिप्टर हमने पढ़ा है उसकी क्या च इतना आया 25,000 पैसा बटेगा कैसे सर तीन लोग हैं ए पी और सी तीन लोग हैं सर एक का नाम है ये का नाम है ये का नाम है अबटेगा पैसा बटेगा पूझी और किसके अनुपाद में ताइम के तो ए ने कितनी पुझी लगाई 20,000 क्या इसको पहले अपन उड़ा दें ये 3-0 ये 3-0 और ये 3-0 है ना पांच से चार बार पांच बार पांच से छे बार तो पुझी का रेस्व क्या होगा चार पांच छे ये किसका रेस्व आया पुझी का अब किसका रेस्व निकाले हैं अपन ए की पुझी 3 साल तक रही ए की पुझी कितने साल तक तीन साल तक वी की पुझी कितने साल तक दो साल तक और सी की पुझी एक साल तक ये 3 साल ये 2 साल और ये 1 साल मतलब इसको कितने हिस 28 हुगा तो यह पैसा बट पाएगा जबकि टोटल कमाई कितनी उनकीं ना सट्था गया कण कट रहा है हाँ हाँ चलो यह 1000 हो गया और यह 4 हो गया है ना चार से कितनी बार कटेगा थाइसो बार और थाइसो गुणा दस पत्चीस सो रुपया कि तहीं है अरे लोग खुष यह कलीना पत्चीस सो की पत्चीस जार कि पत्चीस अजार आएगा ठीक है लो तो आन्सर क्या हो गया पत्चीस जार कैसर क्या हो गया ऑच्छीजार केशार कि फोकस मत करो कैल्कुलिशन अब बच्पन से सीख रहे हैं गुणा भाग आपको कि विजिया हस रहे हो क्या बात कि आगे बढ़े आगे बढ़े सर अरे मैं कुछ बोल तो बुरा तो नहीं लगे कि यह यह बात होनी चाहिए दम वाली बात लगे तो लगे कि इतना बुरा लगेगा ना उतना रिजल्ट अच्छा आएगा कि यह क्या लिखा है और कि यह वह और लिखा है कि अच्छे सब्द पढ़ते नहीं आएंगे तुमको उसको तीन बार पढ़के देख रहे हैं सब्जेट कि 8 महीने 6 महीने और ठीके 10,000 रुपल अगर 12,000 रुपल है पूंजी कितनी है पहले की आठ महीने कितने हजार रुपल लगाए 10,000 और दूसरे ने 6 महीने कितने हजार लगाए 12,000 1000 से 1000 उड़ा दिया यह ना यह कितना हो गया 80 और यह कितना हो गया 22 किसे काट दे आठ से आठ धाम 80 आठ नाम 22 इसको 9 हिस्से मिलेंगे और इसको 10 मिलेंगे कितना प्रॉफिट है सर पिंचाण्णू 100 का लाब के प्राप्त हुआ है तो रमन का लाभांस कितना होगा रमन मतलब पहला बंदा चलो 19 का मतलब कितना है 19 का मतलब है पिंचाण्णू 100 तो हमें क्या पता करना है रमन 10 इस पन्जे estar यह पंच पींचननू 550 कोड़ा डश पांच अचजार रूप Tschoba कौन है को हुघ पांचे जार रूपए कौन कौन है रमन क कौन है यहां पर हें ट्वर समाइव पहला और » Pod कल की क्लास आपने इसके एंड होगी इस टॉपिक की और परसो की क्लास में सभी से मेरी रिक्वेस्ट हैं कि अपसेंट मत रहेना जैसे अनुपाद की क्लास में अगर आप अपसेंट थे तो अगले 8 दिन 10 दिन 15 दिन आपको दिक्कत आई होगी ऐसे ही कल ये खतम होगा परसो नई कहानी चालू होगी इससे पूरी हट गे तो उस कहानी में अगर आप अपसेंट हैं तो जिम्मेदार आप खुद रहेंगे अगले 15-20 दिन तक क्योंकि जैसे हमने अनुपाद पढ़ा अनुपाद में जो हमने सीखा उसके अलावा किसी चेप्टर में हमने कुछ यूज चाहे आपने मिस्रन पढ़ा हो चाहे आपने ऑईू बाले सवाल पढ़े हो चाहे आपने पाटनरर् Kazi expand पढ़े हो चाहे आपने और सद पढ़ा हो एसे ही चलिक Помने के मालू करेंगे उसमें जो चीजे सीखेंगे वही वही कॉंसेप्ट आपके आगे के तीन-चार चेप्टर में लगेंगे इसलिए उस चेप्टर में आपका होना जरूरी है और यह और चीज है तुम लोगों को है ना मैं फिर कह दूँ आपको सब को पता है होसियार भी हो मुझ ने दूसराा उपसन क्या है फिर घर तो नहीं बेट हैंगे रहेंगे पदि आ क्कों बोला है प्सांस बोला भाई क्या बोला क्या बोला कैस्ट ऑफ। मैंने पिला करने का बोला लाविए दुस्त प्राणी है चलो यहां डिसकस करते हैं 2023 में हैं आपके पास अगर नोकरी आनी होगी तो आज आएगी और 2023 में तुम नहीं नोकरी पाए तो इसका मतलब तुम्हारी वो वेल्यू है नहीं कि तुम पालो कोई नया बच्चा अब भी तैयारी करने भीड़ा तो हो सकता है कि उसको हिम्मत कि यहां तक आया है है ना तो अब मैं कहूंगा कि चार मेनी हिम्मत रखो फिर हिम्मत फार जाना तुम भले कोग एक सर ऐसा तो कोई टीचर आज तक नहीं कहता है तो वो साइद इसलिए नहीं कोचिंग चलाना है मुझे भी चलाना है पर मैं किलियर कर रहा हूं अगर आप इस बार नोकरी नहीं ले पाए तो फिर आप में वह एबिलिटी है नहीं आप समय खराब मत करना जितना सीखे हो आपके जीवन में काम में आ जाएगा जो अभी तैयारी करने है उसको कम से कम दो साल तीन साल देने चाहिए ना पर दो तीन साल जो दे चुका उसको चौथा स साल नहीं देना चाहिए वह गलत तरीका है और इस बार आपके बार नोकरिया बहुत सारी है देखो फोरेस्ट विभाग में नोकरी आई है अभी नोटिज दला है उसके बाद जेल प्रहरी में आ चुकी है पटवारी तुम दोगे ही दोगे और कौन सी है ससी जीडी स्टेबल और इसाई दोनों आने वाली है तो कुल मिलाके तुम्हें अगले चार-पांच्छे में हर महीने एक्जाम देनी है तो यहां नहीं तो यहां नहीं तो यहां नहीं तो यह नहीं तो कोई और सहीं और यह नहीं तो कोई और सहीं पर तुम्हें कहीं नहीं बाजी मान है नहीं तो मैं बोल के बता देता हूं लिखो अगला सवाल अगला सवाल है उसके बाद तुम्हें भाई रिलीज कर देंगे ना इंसर ना लो है कि क्या बेढ़ है चलो भई सवाल लिखो कि कि इतना आठवा सवाल किया ना अपन ने का नां था राम सवाल मोहन क्या था हा शार पांच च्हों साथ अठ लिखों कि राम और स्याम क्रमसा हाथ हजार और अस्य हजार रुपई लगाकर एक कोट में लिख सकते हो भाई राम ने कितने लगाए पूंजी साथ हजार स्याम ने कितने पूंजी लगाई असी हजार राम ने पूंजी लगाई है साथ दो बंदे हैं एक राम है और एक स्याम है इसने पैसे लगाए साथ हजार इसने पैसे लगाए असी हजार बोलो यह क्या राम 40,000 रुपए और निवेश किया अब कहानी उलजी है सर कहानी को समझ ना इन्हों ने ये व्यापार सुरू किया अगर कोई भी पैसा नहीं लगाता तो वो पैसा इस रेसों में बढ़ जाता बोलो हाँ या ना पर क्या हुआ हुआ क्या है छे मेंने बाद बोल रहा है कि राम ने 40,000 रुपए और निवेश किया राम ने पहले कितने लगाए थे इसने 40,000 रुपए धंदे में और लगा दी तो बोलो कितने होगा इसके अब वो एक लाख लगा चुका है सव हजार लिग दू एक लाख रुपए उसके बिजनेस में अब लग चुके है जबकि नौ महीने बाद सियाम ने 20,000 रुपए वापस निकाले कितने महीने बाद सियाम ने नौ महीने बाद जार द्यान समझना इसने नौ महीने के बाद आफ्टर 9 मंथ इसको जरुवत पड़ी पईस है कि तो कितनी निकाल लिए 20,000 इसने 20,000 निकाल लिए तो इसके बचे कितने बिजनेस में आप इसके आप धंदे में 60,000 रुपए चल रहे हैं बोलो हाँ या ना यह कहानी समझ में आ रही है मैं कुछ भी नया नहीं कर रहा हूँ बस सवाल को लिख रहा हूँ अभी क्योंकि मेरे पास सवाल है नहीं तो मैं ऐसे लिख के समझा रहा हूँ ठीक है अब वो कह रहा है कि वर्स के अंत में 33,000 का लाब हुआ तो प्रते का लाब क्या होगा साल के आखरी में टोटल प्रॉफिट कितना हुआ है सर उनका 33,000 रुपई साल के आखरी में टोटल 33,000 रुपई इन लोगोंने कमाए साल के आखरी में टोटल इनोंने कितने हजार कमाए 33,000 अब कौन बच्चा मेरे बिना बता इसका अंसर बता सकता है कहानी क्या है कहानी यह है कि जो पैसा बढ़ता है वो कैसे बढ़ता है सब को मालू यह तो मैंने question लिखा पूरा एक बार repeat करते हैं कहरा है कि राम और स्याम ने सहाथ हजार और अस्याजार रुपई लगा कर एक व्यापार सुरू किया फिर कह रहा है कि after six months छे महिने के बाद राम ने 40,000 रुपई बिजनेस में और लगाए राम ने और कितने पैसे दिये हैं पर 40,000 रुपई और दिये साथ हजार तो ओलडी बिजनेस में सुरू में दिये थे 40,000 और दिये तो अब उसके बिजनेस में कितना लग गए एक लाक बोलो है या ना और प्याम ने शुरू में अस्य हजार दिये थे पर नौ महीने बाद उसको पैसे की जरौत पड़ी तो उसने बिजनेस में से कितने के अब याना अब सो चया की भाइम में अगर ऐसे कहूं कि सबस्स्राइब 하면 कि ट्रूंट भीत्व में जղीन शाना 960hesion5 अब फिर 6 मेने के बाद कितना पैसा था उसका एक लाग तो जो एक लाग रुपए लगा था सहांट हजार को में पूरा सहांट हजार लिखू क्या है साहाट हजार है ना और यह कितने महिने तक छे महिने तक और फिर बाद में कितना हजार लगा एक लाग्त अग-मतलाब व disp Kia Max है स्पश्चय मने तक कि सच्षा जासाए प्रागले कितना पैसा लगा रहा है एक लाक यह टोटल पैसा उसको उसने पिज्चेस में लगाया था हाँ या ना ऐसे ही स्याम की बाद करें तो स्याम ने 80,000 रुपए लगाया थे सुरू में कितने महिने तक नो महिने बाद बीसे जार निकाल ले तो आप इसे में तक अरे साल के तीन महीने और बच्चे हैं नहीं पल्ले पड़ रहा है एक साल का बिजने से 6 और 6 बारा महीने 9 और 3 बारा महीने इसका मतलब कि जो रेसो जो प्रॉफिट बटेगा वो ऐसे बटेगा साहाट चेंग और 100 चेंग ये छे लाक और यिये साड़े तीन लाक चो साहट हजार और ये छे लाक और यह 3 बारiałहु टपीन लाक या कितने हो गए ताथ आठ नौव लाग हो गए इसके कितने लाग नौव लाग रुपए इसके लगे रहे नौव लाग मतलब नौव सो हजार रेसे लिख दूँ क्या तुम्हें गणित में थोड़ा फुद पल्ले पड़ता है मैं क्या कहना चाह रहा हूं अरे ये ये 9 statue जा रहे न और ये नौव लागई है नव सो हजार अब यो प्रॉफिट बटे अगा वो इस रेसे में बटेगा हजार से हजार उड़ा दूँ जीरो से जीरो उड़ा दूँ छे से ये भी कट्रा कितनी सोला बार और और चेसे ये कट्रा कितनी बार पंदरा बार तो जो पैसा बटेगा उसमें से 16 हिस्से इसके पास जाएंगे और 15 हिस्से इसके पास जाएंगे कहानी समझ नहीं है तो मैं repeat करता हूँ एक बार हाँ तो मैंने भी तो निकाले हैं उसके सांटी हजार बिजनेस में चले बाद में इसके पहले असी हजार लगे थे बिजनेस में कितने लगे थे असी हजार तो असी हजार कितने में चलते रहे तो उसको असी हजार का जो प्रॉफिट हो नो ही महिने का मिलेगा तो असी हजार का प्रॉफिट केवल नो महिने तक उसके बाद उसने बिजनेस में केवल कितने साइत तो पहले चल रहे थे 40 और होगे तो आप पिस्ट में यहां से कितना चला है एक लाख दोच MARY तक कर देज चल रहे थे अगले चैनल तक छरोगा या ना वर्मा सावनेर क्या क्या चल रहा है अभी डाउट है नहीं बात में क्यों समझाएंगे और तो घटा है तो सहीं बाबू यह फीच लेगी तेरे से अगली बार देखो मेरी बात है मेरी बात है समझ में आ रही है कि सहाट हजर सुरू में लगाये थे आ या ना इसो मैने तक सहाट हजर चलता रहा। कितने महेने तक उसके बाद इस कितने हजार है je ливо 요ton 40,000 कितने देशने और 40,000 ओर दिए तो अब इसका बिजनेश में कितना रहा क्या हुआ एक साल का चो मेने तरहो हो चुए अगले diarrhati यहांगल नहीं यह दो यह वाला पैसा डरी लाया चाहनीं खत्म मतलब इसlement उसका पैसा इस से बिजने से उसके में कितने थे 80,000 20 निक जाले कितने बचे हैं अब बिजने सहाहती हedsię लगे हैं 9 मेंने आलरी हो चुक है बिजने स क साल का तो तीन महीने बोलो लो इधर यह वाला पैसा लाग राहा 9 मेहने तक और यह वाला पैसा लाग रहा अब clear है, कि बाद में और समझाओ, अब clear है, चलो, इसके 16 हिस्ट और इसके total profit कितना है, स्रीयन्व 2000 का, 16 और 15 कितना होता है सर, 31, 31 का जो value है, वो किसके बराबर है, स्रीयन्व 1000 के बराबर है, बोलो हां या न, तो 16 का value क्या होगा और 15 का value क्या होगा दोनों निकालना है 16 का value क्या होगा और 15 का क्या होगा 16 से गुणा करोंगे तो 16 आएगा 15 से गुणा करोंगे तो 15 आएगा अभी किसी को doubt हो तो बताओ sir देखो class में अगर आप एक भी चीज़ छोड़ छोड़ के आगे बढ़ रहे ना अगर आप चीज़ें छोड़ छोड़ के आगे बढ़ रहे हो तो सर दिक्कते तो आएगी और अगर थोड़ा सा घर जाके आज ही मेहनत कर लिया तो तुम्हें इस भील्ड से और टेक करने में कोई नियुक पाएगा और तुम इस भील्ड से ओटेक हो गए तो बाकी भील्ड को भी ओटेक करने में आपको कोई नियुक पाएगा ओटेक आपको खुद होना है मेरे पढ़ाने से आपका सेलेक्शन नहीं होता नहीं दुनिया में किसी टीचर के पढ़ाने तो फिर उस बच्चे में दम है कि या हसरा है कि अभी कबार तो मुझे ऐसा लगता है ऐसे घूर के सब देखते हैं कि तुम्हें पल्ले भी पढ़ा में क्या कह रहा हूं मतलब ऐसा लगता है कि जिससे कुछ दूसरे और मजा आ रहा है बोलने में जिसको पल्ले कुछ नीप पढ़ा पर मजा तो आ रहा है सर एलियन की दर कुछ आवाज आ रही है तो मजा नहीं पल्ले पढ़ा थोड़ी सी चीजों को रिपीट आप खुद भी घर करना कल की क्लास हमारी और बच्ची इस केस में तो हम थोड़ा सा और लेवल बढ़ा के काम करेंगे है ना बहुत जादा नहीं बस थोड़ा सा कि अरे करूंगा ना कि कौन से पहले अरे में खुद नहीं बना पाता यह तो अब भी जल्दवाजी में साथ अर्वजी उठके बनाए तुम्हा लिए ने तो एसे लिखता पूरा अब ठीक है मिलगा सुबर जल्दी उड़ गया तो हो गया काम पैसे है नहीं जो है अपनी जहें ले दे के क्या कि आपकी क्लास जो रहेगी मौनिंग में 8-11 रहेगी इवनिंग में 4-7 रहेगी आप में से कोई बच्चा दोनों टाइम बेटना चाहेका तो दोनों टाइम बेट सकता है तुमको एक्स्ट्रा फीस नहीं लगेगी यह नहीं बेठोगे पर अगर नहीं सीखे हो तो आपने उसके पईसाधी आता तो सीखूंगा अगर आ रही है क्योंकि आप एक बार यह चीज़ें पढ़ चुके हो सोचो और अगर दूसरी बेच में फिर से यह पढ़ा रहा हो तो आपका टाइम खराब हो रहा है तो आपको खु क्यों चलो तो दस मीटा रहेगा पर रभेस दस मीटा मतलब घड़ी देकी दस में अंदर बताना आपका काम हो जाये तो आह जाना तीक है और बेटना यह जाना चांच क्यों कि आरहा रहेगी ना का रमलोख क्याहका रहेगी कि यहीं लगेगी